दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे, यहाँ पे देख सकते हैं S21 plus जो कि 5G है, सैमसंग के तरफ से सेकंड हैंड है, उसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे किस तरीके का ये फ़ोन है। और यहाँ पे हम जब भी इसको सेकंड हैंड बाय करेंगे तो इसमें किन किन चीज़ों की यहाँ पे देखना चाहिए, किस किस चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए ताकि यहाँ पे आपके साथ कोई फ्रॉड ना हो जाए। तो वीडियो में बने रहें, क्योंकि काफ़ी कुछ अगर आप एक सेकेंड हैंड फ़ोन लेने की सोच रहे हैं, चाहे आप सैमसंग का लें या किसी भी चीज़ का लें, तो क्या-क्या आपको मेजर पॉइंट वहाँ पे देखने होते हैं, नोट करने होते हैं, जिससे आपके साथ कोई किसी तरह का फ्रॉड ना हो। तो वीडियो में बने रहें और चैनल में फर्स्ट बार है तो सब्सक्राइब कर देना, वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कर देना, साथ में बेल आइकन का बटन दबा देना, जिससे हुआ क्या मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगे, क्योंकि मैं टेस्ट से रिलेटेड ऐसी वीडियो अपलोड करते रहता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं सैमसंग का S21 plus five G है, जो कि काफ़ी अच्छा फ़ोन है। जिस प्राइस रेट में ये मुझे मिला है, यहाँ पे हम प्राइस की भी बात करेंगे कि किस प्राइस रेट पे ये मुझे मिला है। कंडीशन आप यहाँ पे देख सकते हैं, इस तरफ हमारी लेमिनेशन लगी हुई है और फ्रंट से भी देख सकते हैं, काफ़ी बेहतरीन यहाँ पे डिस्प्ले इसकी है, काफ़ी अच्छी है। तो टोटली हम इसमें डिस्कस करेंगे और वीडियो को आप शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आप जब भी सेकंड हैंड फ़ोन कोई छा भी आप बाय करना चाहते हैं तो वहाँ पे आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आप पूछ लेना कि बिल बॉक्स इसका है या नहीं है, क्योंकि क्या होता है कि कई बार यहाँ पे आपको फ्रॉड तरीके से फ़ोन को भी सेल किया जा सकता है, उस चीज़ का भी आप ध्यान रखें। बिल बॉक्स, डब्बा जो भी इसके साथ में आते हैं वो सब होने चाहिए। तो मैंने देख सकते हैं यहाँ पे ये मेरा बॉक्स है और इसमें जो हमारे बिल होते हैं वो सब है। यहाँ पे ये देख सकते हैं बिल विल है, तो मैंने इसको बाय कर लिया है। तो यहाँ पे मेरे को बिल बॉक्स और ये मुझे मिला है। लेकिन जो इसके साथ में चार्जर होता है, केबल है, वो हमारी इसकी नहीं है, लेकिन सैमसंग की है, इसकी नहीं है। पंद्रह वाट का चार्जर मिला मुझे, जो कि ये रहा, यहाँ पे ये देख सकते हैं, जो कि हमारा M series, F series, A series, उनमें ये चार्जर हमको देखने को मिलता है पंद्रह वाट का, ये साथ में देखने को मिला। और इसी के साथ की एक डाटा केबल थी, वो मुझे मिली है। तो पहली तो सबसे पहले आपने यही देखना है कि हमको इसमें क्या-क्या देखने को मिल रहा है। तो सब चीज़ यहाँ पे देख सकते हैं, बॉक्स हमको मिल गया, फ़ोन हमको मिल गया, चार्जर हमको यहाँ पे मिल गया, इसके साथ केबल भी मिली है, भले ही इसकी नहीं थी लेकिन ओरिजिनल सैमसंग की है। और साथ में मुझे यहाँ पे बिल भी है ही। तो मैं अब इन दोनों को रख लेता हूँ साइड में, क्योंकि काम है हमारा इसका। तो पहला चीज़ आपने कन्फर्म कर लिया। अब दूसरा चीज़ क्या है, सबसे पहले आप इसको देख लें, यहाँ पे देख लें, क्योंकि कहीं से कोई क्रैक, अगर डिस्प्ले चेंज करी होगी तो वो भी आपको यहाँ पे सिंबल दिखेंगे। हल्का सा कहीं पे गैप अप दिखेगा या यहाँ पे कहीं पे ग्लू टाइप का निकला हुआ दिखेगा, क्योंकि आपने देखा होगा जो दोबारा से स्क्रीन डलती है तो वहाँ पे कुछ ना कुछ आपको हिंट मिल ही जाएगा जो हमारी नई स्क्रीन होती है उसके मुकाबले। तो यहाँ पे पूरा चेक कर लें अच्छे से, ये यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये मैंने टोटली चेक किया हुआ है, कहीं पे कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसी तरीके से बैक कवर होता है जो, उसको भी यहाँ से एक साइड बाई चेक कर लें। डिटेल में चेक करें, जल्दबाजी कहीं पे नहीं करनी है। तो सबसे पहले आपने जो जो एसेसरीज इसके साथ आती है उनको चेक कर लेना है। दूसरा, आपने इसकी कहीं से ओपन तो नहीं हुआ है, कहीं पे कोई मार्क तो नहीं लगे हैं कट के, या कोई यहाँ पे नुकीली चीज़ डाल के इसको खोलने की कोशिश करी हो, उन चीज़ों के स्क्रैच स्क्रैच वो हो गए, तो यहाँ पर वो भी नहीं थे। और जो तीसरा पार्ट है वो है हमारा जो चेक करना है, इसके लेंसेज देख लें, इनमें डस्ट तो नहीं भरी हुई है कहीं से कहीं तक। तो मैंने ये भी चेक कर लिया, तो यहाँ पे मुझे कोई किसी तरीके का यहाँ पे डस्ट नहीं दिखा। यहाँ पे ये देख सकते हैं। और फ्रंट में भी देख लें कैमरे में, क्योंकि अगर यहाँ पे अगर अंदर से डस्ट दिखती है तो यानी ये खुला है, कभी ना कभी ये ओपन हुआ है, वो चीज़ भी यहाँ पे चेक कर लें। तो यहाँ पे मुझे फ्रंट कैमरा और ये मैंने दोनों ही चेक कर लिए, कुछ भी यहाँ पे प्रॉब्लम नहीं थी। उसके बाद आप यहाँ पे इसको चेक कर सकते हैं, इसका जो चार्जिंग जैक है उसको यहाँ पे चेक कर लें। तो यहाँ पे मुझे चार्जिंग जैक भी नहीं ऐसी कोई दिक्कत मिली। कोई डेंट वेंट चेक कर लें कि डेंट वेंट तो नहीं आया है, तो यहाँ पे ये भी कुछ नहीं है, देख सकते हैं ये तो ठीक ठाक ही था, कहीं पे कोई दिक्कत नहीं थी। उसके बाद हम इसको पावर खोल लेते हैं। अब क्या है, इसको हमने, मैंने इसमें सब फिंगर विंगर सेट करके रखा हुआ है यहाँ पे, तो मैं इसको सब कट कर लेता हूँ। फिंगर भी काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पे मेरा वर्क कर रहा है, यहाँ पे ये देख सकते हैं। ये ये सब चेक करने के बाद उसके बाद आपने इस तरीके से कोई से भी डायल पैड खोल करके यहाँ पे वाइट स्क्रीन है, कोई हमें ब्लैक डॉट तो नहीं दिख रहा है, इस तरीके से वाइट स्क्रीन खोल लें। यहाँ पे अच्छे से मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो देख सकते हैं पूरी स्क्रीन में आपको कहीं पे कोई ब्लैक डार्क स्पॉट कुछ इस तरीके से तो नहीं दिख रहा है, वो भी आप यहाँ पे चेक कर लें। और फिर उसके बाद आगे बढ़ते हैं हम, एक कोड होता है star hash zero star hash, आपने सिंपली ये चेक करना है, यहाँ पर आ जाना है और यहाँ पे कुछ पॉइंट यहाँ पे नोट करने हैं, जैसे कि रेड लिखा है तो प्रॉपर हमें रेड दिखना चाहिए। यहाँ पे देखते हैं कैमरे में थोड़ा मुझे यहाँ पे कलर इसका अलग दिख रहा है, अब सही दिख रहा है, लेकिन ये रेड है। उसके बाद ग्रीन दिखना चाहिए तो ग्रीन भी है। उसके बाद ब्लू दिखना चाहिए, यहाँ पे ब्लू भी है, यानी आर जी बी जो हमारे होते हैं रेड ग्रीन ब्लू वो हमारे ओकर ओके हैं। यहाँ पे जैसे रिसीवर वाइब्रेटर जितने भी यहाँ पे पैरामीटर दिए हुए हैं एक एक करके आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। तो हमारा ओके है, यहाँ पे वाइब्रेट कर रहा है, ये भी हमारा ओके है। यहाँ पे मेगा कैमरा इसको भी चेक कर सकते हैं, सेंसर चेक कर लें तो मेरे यहाँ पे जितने भी सेंसर हैं वो सब वर्क कर रहे हैं, यहाँ पे देख सकते हैं सेंसर भी मेरे ओके हैं। और उसके बाद हम यहाँ पे टच को भी चेक करेंगे। तो मैंने यहाँ पे टच को चेक करने के लिए यहाँ पे हमने इसको ड्रॉ करना होता है। ये हमारा एक बार बने या ना बने उससे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हमारा जो है पूरी लाइनिंग क्लियर ही सही हो जानी चाहिए इस तरीके से, क्योंकि अगर टच कहीं पर काम नहीं करेगी तो उस जगह का हमारा ये नहीं बनेगा। इस चीज़ का ध्यान रखना, ये दो तीन बार में बने कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन बन जाना चाहिए। तो ये हमारा इसमें भी आगे हो गया। उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है स्पीकर, तो यहाँ पे देख सकते हैं एक नीचे को एरो दे रखा है, एक ऊपर को एरो दे रखा है, यानी इसमें हमारे डबल स्पीकर यानी स्टूडियो टाइप स्पीकर है, एक हमारा यहाँ पे देखने को मिल जाता है ये, और एक हमारा ऊपर देखने को मिल जाता है। तो हम इसको चेक करते हैं, ये साउंड मेरा दोनों स्पीकरों से आ रहा है। अब हम एक एक करके सुनेंगे। ये मेरा नीचे वाला आवाज़ कर रहा है, अभी कान लगा के सुन ले, ऊपर आवाज़ नहीं आ रही होगी। अब मैं इस तरीके से करूँगा तो ये मेरी ऊपर आवाज़ आ रही है, अब नीचे नहीं आ रही है, देख सकते हैं। ये भी हमारा ओके है, इसको भी हम ओके कहेंगे। सब की जितने भी इसमें कीज होती हैं, अब हमने उसको चेक करना है। यहाँ पे क्लिक करना है मैंने सिंपली, एक एक करके की को चेक करें। Volume down okay, volume up okay, power, अब हम पावर वाली को चेक करते हैं, पावर वाली भी ओके। अब जो तीन हमारी यहाँ पे होती हैं इसको भी हम यहाँ पे चेक करेंगे, ये भी ओके, बीच वाली ये भी ओके, इसको चेक करते हैं, ये भी ओके। यानी जो भी हमारी तीन कीज ये हैं और तीन कीज यहाँ है, ये सारी क्या है हमारी यहाँ पे ओके निकल के आ रही है। तो यहाँ पे सबकी भी ओके हो गई। फ्रंट कैमरा भी चेक कर सकते हैं, यहाँ पे मैं कैमरा ऑन नहीं कर रहा हूँ। और जो भी यहाँ पे हैं उनको आप चेक कर सकते हैं। एमएलसी जो भी इसमें पैरामीटर हमको दिए हुए हैं वो सारा यहाँ पे चेक कर लेंगे। वैसे मैंने मोटा-मोटा आपको सब बता दिया है। उसके बाद क्या करना है आपको, इसको यहाँ से हटा देना है, इसको मैं यहाँ से हटा देता हूँ। उसके बाद एक और कोड आपने यहाँ पर डायल करना है, star hash zero six hash. और यहाँ पे देख सकते हैं आपको I M E number देखने को मिलेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं I M E number है, ई I D यहाँ पे वो भी देखने को मिल रहा है, एस एन वो भी देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे जो भी आपको देखने को मिल रहे हैं ये सब बिल में देख लें कि ये हमारे बिल में मेंशन है या नहीं है। ये हमारे होने ज़रूरी हैं। अगर फ़ोन में नहीं शो कर रहे हैं तो यहाँ पे आपके उसमें प्रॉब्लम है, उससे बचें, उसको ना लें।
और यहाँ पे शो कर रहा है। दो सिम के लिए है, यहाँ पे ये शो कर रहा है, तो दोनों में आपको ये यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो ये तो हो गया आपका काम। अब उसके बाद जो आपने इतना अगर आपने चेक कर लिया, यानी आप सत्तर परसेंट करीब आप पहुँच चुके हैं कि आपका ये जब सेकेंड हैंड फ़ोन बाय कर रहे हैं तो इतने पैरामीटर आप क्लियर कर चुके हैं, तो सत्तर परसेंट आपका यहाँ पर डाउट ख़त्म हो जाता है बाय करने के तरफ को कि कोई दिक्कत इन फ़ोनों में है। उसके बाद यहाँ पे क्या करें, डिस्प्ले को इस तरीके से दबाने की कोशिश करें। यहाँ पे देख सकते हैं अगर कलर चेंज होता है तो यहाँ पर लोकल डिस्प्ले है, यहाँ पे ऐसे भी आप डिस्प्ले को यहाँ पे चेक कर सकते हैं। तो यहाँ से हमने पहले ही चेक कर लिया था कि डिस्प्ले यहाँ पे चढ़ी हुई हमको नहीं दिख रही थी, यहाँ से यहाँ तक हमने पूरा ही चेक कर लिया। उसके बाद एक बार दबा के भी चेक कर लें इस तरीके से। फिर हम इसको थोड़ी देर यूज करेंगे, जो भी इसमें है, मैंने वाईफाई से कनेक्ट करा हुआ है, इसको हम चला के भी चेक कर लेते हैं। यहाँ पे ये देख सकते हैं कि हमारा अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है, यहाँ पे ये देख सकते हैं। तो ये हमारा अभी सिक्सटी हर्ट्ज है रिफ्रेश रेट, तभी हमारा जो अप डाउन है वो यहाँ पे सही से नहीं चल रहा है। वाईफाई मेरा कनेक्ट है, इसको भी मैं चेक कर लिया। और उसके बाद आप यहाँ पे सिम डालें, सिम डाल के कॉलिंग चेक करें, वॉइस चेक करें, इनकमिंग आउटगोइंग वॉइस भी इन आउट सब हो रही है या नहीं हो रही है, ये सब चेक कर लें। और इस सब में आपका टेस्टेड सब ओके हो जाता है। वीडियो चला के देख लें, ओके है, कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। और जब आप ये सब चेक कर रहे होंगे, जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है उसको ध्यान रखना, उस पर क्या करना है आपने, बैटरी, बैटरी को आप खास करके ध्यान में रखें। तो यहाँ पे देख सकते हैं बैटरी मेरी चौवन है, मैंने स्टार्टिंग में ध्यान नहीं दिया कितने परसेंट थी। अगर आप ये सब चेक कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा बैटरी ड्रेन हो रही है तो वहाँ पर आपकी प्रॉब्लम है, इस चीज़ का आप ध्यान रखें। बैटरी भी ज़्यादा ड्रेन नहीं होनी चाहिए, ये सब चेक करने टाइम, क्योंकि अगर बैटरी में प्रॉब्लम होगी तो वहाँ पे आपकी जल्दी ड्रेन होने लग जाएगी। तो इसकी मैं डिटेल यूज जो भी इसमें फीचर हैं, जिस तरीके से हम इसको क्या क्या फीचर है, क्या क्या दिया हुआ है, क्योंकि इसमें काफ़ी कुछ है। यहाँ पे वायरलेस चार्जर भी यहाँ पे सपोर्ट करता है, पच्चीस वाट का, पंद्रह वाट का, पच्चीस वाट चार्जिंग सपोर्ट करता है और कई फीचर्स ये लेस है, यहाँ पे ये देख सकते हैं। तो जो आप सेकेंड हैंड, यहाँ पे तो मैं खाली ये बता रहा हूँ कि आपने सेकेंड हैंड के टाइम पे किस किस चीज़ों का यहाँ पे ध्यान में रखना चाहिए, लेकिन मैं इसके बाद नेक्स्ट वीडियो बताऊंगा कई फीचर इसमें किस तरीके से और चीज़ हम बेहतर तरीके से किस तरीके से चेक करेंगे, वो सब हम मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। तो अगर आप इतना चेक कर लेते हैं तो आप इसको ले सकते हैं। लेकिन एक ज़रूरी चीज़, अगर किसी के कईयों के पास क्या होता है, ये ये आपको नहीं मिलेगा, मिस मिलेगा, यानी ये उसके पास नहीं होगा। तो उस केस में क्या करें वो भी मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ कि बहुत से लोग कहते हैं आधार ले लो, ये ले लो, तो वहाँ पे इस तरीके से उसमें मत फंसना। अगर उसके पास बिल बॉक्स नहीं है तो ठीक है, कोई बात नहीं, नहीं है उसके पास बिल बॉक्स, समझ सकते हैं। तो अगर वो उसका जेन्युइन होगा तो यहाँ पे एक बहुत अच्छी ट्रिक बताता हूँ मैं। सबसे पहले आप ऐसे गैलरी खोलें, गैलरी खोलने के बाद जैसी गैलरी खुल जाएगी, गैलरी खोलने के बाद जितनी भी फ़ोटो के होंगी उसकी, जो भी फ़ोटो होंगी यहाँ पे कैमरे गैलरी पे जा कर के, कैमरे वाले पे जा कर के सबसे लास्ट फ़ोटो चेक करना कब की है वो फ़ोटो। अगर वो बोलता है कि ये मेरा फर्स्ट हैंड ही है और जितना टाइम वो बताता है फ़ोन को मेरा एक साल दो साल हो गए, तो उसकी अगर गैलरी की आप लास्ट फ़ोटो चेक करेंगे तो वो मेरे को तो ये रीसेट करके दे रखा है तो इसमें कुछ नहीं है। तो जब लास्ट फ़ोटो चेक करेंगे तो वहाँ पे आपको पता चल जाएगा कि वो कितना पुराना है, जितना वो बोल रहा है उतना वहाँ पे आ रहा है या नहीं आ रहा है। क्योंकि इसमें जो लास्ट फर्स्ट फ़ोटो होगी लास्ट में चेक करेंगे, अगर वो एक साल पुराना होगा तो फ़ोटो भी जो क्लिक होगी वो एक साल पुराने के ही आसपास की क्लिक हुई होगी। तो इस चीज़ का बहुत ज़रूरी ध्यान रखना। कई बार होता यह है कि फ़ोन काफ़ी पुराना होता है, जैसे कि मेरे इस केस में था, उसने बोला था कि मुझसे एक साल से ऊपर हुआ है, लेकिन जब मैंने इसे एक्चुअल में चेक किया और इसके बिल पे भी मेंशन किया हुआ है कि इसको पूरे पूरे ढाई साल में दो महीने कम हो रखे हैं, यानी फरवरी में इसमें ढाई साल हो जाएंगे। मैं अभी दिसंबर में ये वीडियो बना रहा हूँ दो हज़ार तेईस। तो दोस्तों अब कर लेते हैं प्राइस की बात कि क्या प्राइस में मुझको ये मिला है। तो प्राइस की बात करूँ तो आप कमेंट करो कितनी इसकी प्राइस होनी चाहिए। मैं नेक्स्ट वीडियो में इसकी प्राइस भी बताऊंगा और इसमें काफ़ी और कुछ डिटेल से वीडियो बनाऊंगा कि हमने और क्या-क्या चीज़ों में इसमें ध्यान रखना चाहिए। तो मैं प्राइस यहाँ पे नहीं बता रहा हूँ, आप मेंशन करना कि कितने का ये होना चाहिए। तो देखते हैं कौन इस प्राइस के नज़दीक पे पहुँच पा रहा है। तो जो भी प्राइस के नज़दीक पे पहुँचेगा तो वहाँ पे देखते हैं कौन इसके नज़दीक पहुँच पा रहा है प्राइस के। तो आप चेक करना, मैंने बाकी हिंट बता दिया, ढाई साल करीब होने वाले हैं फरवरी में। और ये रहा इसका, और इसमें जो बिल की प्राइस है वो है सड़सठ हज़ार रुपये, सॉरी सड़सठ नहीं, यहाँ पे सतहत्तर हज़ार रुपये, सतहत्तर अठहत्तर हज़ार रुपये करीब करीब इसके साढ़े सतहत्तर हज़ार रुपये इसकी एम आर पी बिल में दी हुई है, बाय प्राइस है इसका साढ़े सतहत्तर हज़ार रुपये, यानी seventy seven thousand five hundred, seventy seven thousand five hundred उसकी बिल की जो एम आर पी है वो यहाँ पे दी हुई है। तो बताना ढाई साल बाद इसको कितने में लेना सही है और मैंने कितने में लिया होगा, फिर मैं नेक्स्ट वीडियो बताऊंगा इसके और भी फीचर डिटेल के बारे में। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ आप समझ गए होंगे कि जब भी आप सेकेंड हैंड फ़ोन खरीदेंगे तो किस तरीके से हमने यहाँ पे क्या-क्या पैरामीटर को चेक करना है ताकि आपके साथ फ्रॉड ना हो। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।